नमस्ते फ्रेंड अमरता किचन में आपका स्वागत है आज हम बिना ओवन बिना गैस के ब्रेड करम्स बनाएंगे और ये ब्रेड करम्स किन किन चीजों के लिए काम आता है सनेक, कबाब और ब्रेड रोल के काम आता है तो शुरू करते हैं और अगर आप मेरे चैनल में नए हो, तो मेरे चैनल को सब्क्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिसे आने वाली सारी वीडियो आप तक जल्दी से पहुँच सके, तो शुरू करते हैं, ब्रेड से क्रम्स कैसे बनाए जाते हैं, ये हमने चार पीस ले लिए, ब्रेड इस प्रेड कर, जो हमने स्लाइस के साइड के उतारे हैं, पीस, तो इसको हम फ्रिज के अंदर, चार पांच दिन के लिए रख देंगे, जब ये बिल्कुल कड़क हो जाएंगे, तो इसके बाद फिर हम अगला प्रोसर बताते हैं, इसको हम ने फ्रिज में रखा थ, पांच दिन हो गए हैं, तो ये इस परकार हो गए है, तो टोड चुके हैं, इसको हम ठोटे ठोटे L.' टॉड़ो में तोड़ लेते हैं, फिर हम मिक्सी में पीस कर दिखाएंगे, अब इसको हमने ब्रेड करम्स को छोटी छोटी टूकडों में तोड़ लिये अब हम मिक्सी में पीसेंगे इसको मिक्सी को बंद कर देते हैं इसको दर-दरा पीसेंगे ज्यादा बरीक पीसना नहीं है हमने ब्रेड करम्स बनाकर मिक्सी में पीस कर त्यार कर लिया है यह कटलेट कबाब जैसे सनैको के काम आता है और करंची बनाने में काम आता है और आप जरूर ट्राइ कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताएना है आपको मेरी रेस्पी कैसी लगी और अगली रेस्पी के साथ में मिलते हैं वीडियो देखने का दन्यवाद और मेरी वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए